हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल Vivek Rana Stocks पर दिल से। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना, ताकि आप हमारे सभी के सभी नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ सबसे पहले। और साथ में आप हमें टेलीग्राम, ट्विटर, इंस्टा पे फॉलो कर सकते हो, सभी के लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो दोस्तों बात करूंगा, जैसे आपको पता है महाराष्ट्र में ऑलमोस्ट LOCKDOWN संपूर्ण तरह पूरे तरह का LOCKDOWN लगने की खबरें आ रही है और बहुत लोग सोच रहे हैं कि stock market गिरेगा, ठीक है। और मेरा मानना है दोस्तों, अगर मार्केट गिरेगा तो आपको बेस्ट प्लास्टिक का स्टॉक बाय करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, एक प्लास्टिक बनाने वाली कंपनी आज करोड़ों में खेल रही है, तो डेफिनेटली आप इस प्लास्टिक के स्टॉक में छोटा मोटा अमाउंट investment करके लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों मेरा मानना है ये कंपनी काफ़ी बढ़िया है, कंपनी का जो प्रॉफिट है काफ़ी शानदार है। अभी आपको कंपनी के पूरा एक आप बोल सकते हो फंडामेंटल एनालिसिस पूरा की पूरी चीज़ शेयर करूंगा। और दोस्तों कंपनी का जो टेक्निकल एनालिसिस चार्ट है वो भी मुझे बेहतरीन लग रहा है। क्या दोस्तों बेहतरीन बोलते हैं ना, वो लग रहा है। और बड़ा धमाका होने वाला है, जिसका इंतज़ार था वही होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, ये जो स्टॉक है करंटली एक सौ पचास रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। स्टॉक का नाम आपने देख लिया है, फिनोलेक्स इंडस्ट्री। और दोस्तों स्टॉक का जो चार्ट पैटर्न है काफ़ी बेहतरीन है, जिसको मैं लॉन्ग टर्म के लिए प्रेफर करता हूँ, वही पैटर्न बन रहा है और जिसका इंतज़ार था वही होने वाला है। तो डेफिनेटली एक बार स्टॉक को आप ऑब्जर्व कर सकते हो। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको इसमें investment करनी ही करनी है, बट हाँ, अगर आपको कंपनी के प्राइस वैल्यूएशन अच्छे लगते हैं तो डेफिनेटली आप investment करके भूल सकते हो। तो मैं लेके चलता हूँ सीधा चार्ट की तरफ। और चार्ट में लेने जाने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, आप वीडियो में लाइक नहीं करते हो, वीडियो को लाइक तो करो कम से कम यार। और साथ में दोस्तों जैसे आपको पता है, आपने बहुत सारे र्यूमर्स सुने मार्केट गिरने वाली है, और मुझे खुद बिलीव है कि जब तक मार्केट 83 और 9 मूविंग एवरेज के ऊपर है, जब तक उन दोनों का क्रॉसओवर नहीं होता है मार्केट नहीं गिरेगी। अगर आप चाहते हो कि मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊँ कि मार्केट गिरेगी या नहीं गिरेगी, तो नीचे कमेंट कर दो। कमेंट ज़्यादा होंगे तो डेफिनेटली वीडियो बन जाएगा आज, नहीं होंगे ज़्यादा तो नहीं बनेगा। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं इस स्टॉक के बारे में। तो आप देख सकते हो मैंने फिनोलेक्स इंडस्ट्री लिमिटेड का चार्ट खोला हुआ है। एन एस सी, पी एस सी दोनों में लिस्टेड कंपनी है। फिन पाइप करके स्टॉक का नाम है, एक प्लास्टिक सेक्टर का स्टॉक है। एक सौ बयालीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, ऑलमोस्ट दो परसेंट के आसपास टूटा हुआ था, राइट। और आज मार्केट बंद होने के, के खुशी में, आज मार्केट बंद है तो आपको पता ही है, ठीक है, कोई मूवमेंट नहीं होगी। लेकिन दोस्तों अगर बात करता हूँ स्टॉक का ऑल टाइम चार्ट, दोस्तों आप देख सकते हो stock is already a multibagger stock. तो मतलब ऑल टाइम चार्ट के हिसाब से स्टॉक में हम investment करके भूल सकते हैं। लॉन्ग टर्म के लिए ये best plastic stock to buy now बन सकता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन अब एक बार कंपनी के पी एंड एल देख लेते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस चेक कर लेते हैं कि कंपनी में क्या सच में वैल्यूएशन नज़र आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो देख लेते हैं एक बार।
दोस्तों आप स्क्रीन में देख सकते हो फिनोलेक्स इंडस्ट्री लिमिटेड के बारे में आपके सामने खोला हुआ है। मेनली जो उनका काम है दोस्तों, आपके घर में ये जो उसके पाइप्स है आप देख सकते हो हर जगह इनके पाइप्स यूज़ होते हैं, पीपीसी, राइट। तो मतलब ये बोल सकते हो कि इन्होंने हर घर में राज करा हुआ है प्लास्टिक के रूप में, ठीक है। अगर बात करता हूँ कंपनी के बारे में थोड़ा और, तो दोस्तों आप देख सकते हो आठ हज़ार आठ सौ साठ करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है और जैसा आपको बताया गया एक सौ चालीस रुपये एक सौ पैंतालीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है और स्टॉक ने ऑल टाइम हाई लगाया हाल फिलहाल के दिनों में। और थोड़ा सा इसमें एक न्यूज़ चल रही थी फिनोलेक्स शेयर में कि कंपनी का स्प्लिट हुआ है। जी हाँ दोस्तों, कंपनी ने वन इस टू सिक्स के आसपास का स्प्लिट किया है या वन इस टू फाइव के आसपास का स्प्लिट किया है। हम उसके ऊपर डिस्कशन नहीं करेंगे। हमारा भी काम है कि कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस चेक करना और कंपनी का चार्ट देखना कि हमें किस प्राइस में एंट्री करना चाहिए, क्या हमारा स्टॉप लॉस होगा, क्या हमारे टारगेट रहेंगे, ठीक है। वो स्प्लिट के बारे में हम बाद में बात करेंगे। अगर बात करें दोस्तों कंपनी का डिविडेंड यील्ड, दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी आपको अच्छा खासा डेढ़ परसेंट के आसपास का डिविडेंड यील्ड दे रही है। और दोस्तों अगर आर ओ सी ई की बात करता हूँ तो सोलह परसेंट के आसपास निकल के आता है, जो काफ़ी बढ़िया है। और कंपनी रिटर्न और इक्विटी काफ़ी बेहतरीन आपको दे रही है फोर्टीन परसेंट के हिसाब से। अगर बात करता हूँ कंपनी में और क्या बढ़िया है दोस्तों, दोस्तों नीचे लेके चलता हूँ आपको। दोस्तों आप देख सकते हो company is almost debt free. तो दोस्तों अगर आप एक ऐसा प्लास्टिक का स्टॉक ढूंढ रहे हो जो डेट फ्री हो, definitely you can bet in this stock, right. अगर बात करें दोस्तों कंपनी 2018 से नीचे गिरा है, ठीक है, दोबारा रिकवर रिकवर भी कर रहा है। तो दोस्तों उसका रीजन क्लियर ये था कि कंपनी की 2018 2019 के आसपास सेल्स में कमी देखने को मिली थी, लेकिन दोस्तों दोबारा से स्टॉक में एक रिकवरी देखने को मिल रही है। कंपनी ने एक अच्छा खासा तीन साल का कंसोलिडेशन पीरियड फेस किया है। तो डेफिनेटली दोस्तों ये स्टॉक एक multibagger stock हो सकता है। उसका दो कारण है, एक स्टॉक ने अपनी रेंज ब्रेकआउट कर सकता है डेढ़ सौ रुपये के ऊपर, और दूसरा कि भैया कंपनी के जो प्रॉफिट है, मार्जिन है, वो लगातार बढ़ रहे हैं। डेफिनेटली स्टॉक के में रख सकते हो, दोनों के दोनों पॉइंट्स आपस में आप बोल सकते हो चल रहे हैं। अगर बात करते हैं पीयर कंपैरिजन की, दोस्तों आप देख सकते हो हाँ सेक्टर प्लास्टिक प्रोडक्ट्स प्रोडक्ट्स का है और सबसे बेस्ट जो उसमें आप बोल सकते हो लीड करता है वो एस्ट्रल पाइप है। अगर आप चाहते हो मैं एस्ट्रल पाइप के ऊपर एक स्टॉक बनाऊँ, मतलब I mean एक वीडियो बनाऊँ, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, ठीक है। अगर बात करते हैं क्वार्टरली रिजल्ट्स की, दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी की जो सेल्स थी थोड़ी सी कमी आई थी सितंबर 2019 के आसपास, तभी स्टॉक का प्राइस नीचे गिरा था। और दोबारा से जो सेल्स में आप देख, देख सकते हो दोस्तों रिकवरी स्टार्ट हो गई और दिसंबर के आसपास हज़ार करोड़ से भी ऊपर की कंपनी ने सेल्स दिखाई है। और कंपनी का दोस्तों ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन आप देख सकते हो तीन सौ सैंतालीस करोड़ के आसपास का है। और कंपनी के एक सोर्स इनकम नहीं है, कंपनी के अदर सोर्स ऑफ इनकम भी है जहाँ से उनको 18 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट आया है। और कंपनी का दोस्तों देखिए कितना कम इंटरेस्ट कंपनी पे करती है, मात्र दो करोड़ के आसपास, और अभी के अभी ये दो करोड़ रुपए देखिए कर्जा मुक्त हो सकती है, ठीक है। अगर बात करते हैं नेट प्रॉफिट की, दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है आप देख सकते हो दो सौ छप्पन करोड़ के आसपास का नेट प्रॉफिट है और सितंबर क्वार्टर में 120 करोड़ का प्रॉफिट था। दोस्तों प्रॉफिट देखिए कितना बड़ा जंप आया है, हर क्वार्टरली बेसिस में तो आया ही आया, साथ में अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस में बात करता हूँ तो उसमें भी बहुत बड़ा जंप देखने को मिला है, ठीक है। आप देख सकते हो ये रहा और ये रहा, तो आपके सामने है। अर्निंग पर शेयर भी लगातार बढ़ रहा है। अगर बात करता हूँ साल भर में कंपनी का कैसा परफॉर्मेंस है तो दोस्तों आप देख सकते हो एफ आई नाइनटीन में कंपनी की सेल्स ठीक थी तीन हज़ार करोड़ के आसपास, एफ आई एटीन में दो हज़ार सात सौ अड़तीस करोड़ के आसपास का सेल्स थी। अगर बात करते हैं नेट प्रॉफिट की तो दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में कंपनी के जो प्रॉफिट है लगातार इंक्रीज हो रहे हैं और एफ आई ट्वेंटी में तीन सौ चौबीस करोड़ का प्रॉफिट दिया है और एफ आई नाइनटीन के आसपास तीन सौ पचास करोड़ का प्रॉफिट कंपनी ने दिया था। और अगर बात करता हूँ करंट टी टी एम की तो कंपनी ने आउट परफॉर्म किया है चार सौ छियासी करोड़ के आपके हिसाब से और कंपनी का जो अर्निंग पर शेयर है लगातार इंक्रीज़ हो रहा है। लगातार चार सालों में कंपनी ने एक अच्छे रिजल्ट दिखाए, इसी वजह से स्टॉक का प्राइस आपका लगातार ऊपर जा रहा है और फ्यूचर में यह प्रिडिक्ट किया जा रहा है कि ये स्टॉक ऊपर जा सकता है, क्योंकि दोस्तों मैं एडलवाइज की एक रिपोर्ट पढ़ रहा था, उनके हिसाब से ये बेस्ट प्लास्टिक स्टॉक हो सकता है जो आपको अच्छा रिजल्ट, अच्छे आ, बोल सकते हो कि आप अच्छे प्रॉफ, अच्छे आ, प्राइस में ट्रेड करते हुए मिलेगा फ्यूचर में, जो आपको एक अच्छे रिटर्न बना के दे सकता है। क्योंकि कंपनी के बाद बुक्स में अच्छे खासे प्रोजेक्ट्स है, अच्छे खासे इनके आप उसको सेल्स है, उनको सेल्स ग्रोथ नज़र आ रही है, इसलिए वो रिकमेंड कर रहे हैं स्टॉक को, ठीक है। अगर बात करता हूँ दोस्तों कंपनी की बैलेंस शीट, तो बैलेंस शीट दोस्तों एकदम क्लियर बैलेंस शीट है। आप देख सकते हो कंपनी की जो बैलेंस शीट दो हज़ार एक सौ उनसठ करोड़ के आसपास का रिजर्व है, टू फोर्टी थ्री करोड़ के आसपास का डेट है, जो अभी के अभी देखे कर्जा मुक्त बन सकती है। अगर कैश फ्लो की बात करता हूँ, कंपनी के पास इक्यावन करोड़ का, इक्यावन करोड़ के आसपास का कैश फ्लो मेंटेन है, राइट। अगर बात करता हूँ आर ओ सी, तो मैंने आपको बताया सोलह परसेंट के आसपास है, काफ़ी बढ़िया है। शेयर होल्डिंग पैटर्न स्टॉक का काफ़ी गजब का है, ऑलमोस्ट 52.4% के आसपास कंपनी के मालिकों ने स्टॉक को होल्ड किया हुआ है और थोड़ी बहुत एफ I I की भी होल्डिंग है 2.28% के आसपास, और एफ I I ने थोड़ी सी होल्डिंग इसमें इंक्रीज़ करी है सितंबर से लेकर। अगर बात करता हूँ डी I I की होल्डिंग, दोस्तों आप देख सकते हो 12.89% के आसपास आपके डी I I की होल्डिंग है, बाकी छोटा मोटा माल पब्लिक ने लगा रखा है, ठीक है। तो डेफिनेटली दोस्तों इसमें आप स्टॉक को ऑब्जर्व कर सकते हो कंपनी के प्रॉफिट के हिसाब से टिक, कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न के हिसाब से टिक, कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स के हिसाब से टिक, कंपनी के बिजनेस के हिसाब से टिक, और कंपनी के टेक्निकल एनालिसिस और चार्ट के हिसाब से अभी हम एक बार चेक कर लेते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ कंपनी का चार्ट। ये मैंने एक चार्ट खोला हुआ है और दोस्तों पता होगा आपको, जिन लोगों को नहीं पता है कि मैं कैसे multibagger penny stocks या multibagger stocks find out करता हूँ, उसके लिए मैंने एक संडे को क्लास रखी थी फेसबुक, मतलब क्लास रखी थी। हर संडे को क्लास होती है, जैसे आपको जिनको नहीं पता है उनको बता रहा हूँ, हर संडे को क्लास होती है, ठीक है। अगर आपको उस क्लास में पार्टिसिपेट करना है तो इस वीडियो को शेयर करो फेसबुक में, ठीक है, व्हाट्सएप में, टेलीग्राम में, जहां आप कर सकते हो। शेयर करने के बाद नीचे हमारे लिंक्स होंगे कुछ सोशल मीडिया के, वहां हमें टैग कर दो या हमें स्क्रीनशॉट टैग कर दो, जो आपको करना है वो कर दो। ये हमारी इंस्टाग्राम आईडी है, यहाँ भी आप कर सकते हो। अगर आप ये काम करते हो तो डेफिनेटली भैया संडे को जो क्लास होगी उसका लिंक आपको मिल जाएगा। साथ में मैंने एक तरीका बताया था कि मैं कैसे multibagger penny stocks या multibagger stocks find out करता हूँ। तो अगर आपको उस वीडियो का लिंक चाहिए जो प्राइवेट वीडियो है, डेफिनेटली आपको मिल जाएगा अगर आप वीडियो को शेयर करते हो तो। शेयर करो अभी के दबा के, ठीक है दोस्तों। आप देख सकते हो इसमें एक पैटर्न बनना है, उसको बोलते हैं you pattern, इसको कोई बोलता है कप एंड हैंडल पैटर्न, कोई इसको हैंडल शोल्डर बोलता है, कोई इसको उल्टा छत्ता बोलता है, मधुमक्खी का छत्ता। अब मुझे तो उल्टा मधु मधुमक्खी का छत्ता छत्ता सा नज़र आ रहा है। तो इसमें आपको करना क्या है दोस्तों, देखिए जब तक ये स्टॉक अपना लास्ट स्विंग दिख रहा है आपको, लास्ट स्विंग डेढ़ सौ रुपये के आसपास का निकल के आता है, इसके ऊपर क्लोज नहीं कर देता स्टॉक को, आप बाय मत करना। जी हाँ दोस्तों, रिपीट कर देता हूँ। और मुझे लगता है जैसे मैंने आपको बताया जिसका मुझे था इंतजार वो घड़ी आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, स्टॉक का जो 2018 का जो हाई था ये स्टॉक आप ब्रेक करने वाला है। तो डेफिनेटली दोस्तों एक ब्रेकआउट होने वाला है, महा ब्रेकआउट होने वाला है। और ये ब्रेकआउट दोस्तों फेल नहीं होगा क्यों कंपनी के प्रॉफिट लगातार बढ़ रहे हैं, ठीक है, इसलिए बोल रहा हूँ स्टॉक को अगर आपको बाय करना है, ठीक है, रिपीट कर देता हूँ, अभी करंट मार्केट प्राइस में स्टॉक को बाय नहीं करना है, आपको स्टॉक को बाय करना है एक सौ तिरपन रुपये के ऊपर। एक सौ तिरपन रुपये के ऊपर कभी भी स्टॉक आपको दिखे आप आंखें बंद करके स्टॉक में investment कर सकते हो और आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो एक सौ छब्बीस रुपये के आसपास। और हमारे टारगेट स्टॉक में काफ़ी बड़े आते हैं क्योंकि दोस्तों जब भी ऐसी कुछ रेंज का ब्रेकआउट होता है तो ये हमारा स्टॉप लॉस होता है, हमारे टारगेट भी इतना ही बड़ा रहता है, ठीक है। लेकिन मैं बोल रहा हूँ आप एक सौ छब्बीस रुपये का स्टॉप लॉस लगाना और टारगेट के लिए आप खुद इसमें कर सकते हो एक सौ तिरपन माइनस सत्तर रुपये का इसका लो है, आप आपस में माइनस कर लो, उसको डबल कर दो, आपको टारगेट मिल जाएंगे। तो मेरा मानना क्या है दोस्तों, एक सौ तिरपन रुपये के आसपास आप फिनोलेक्स इंडस्ट्री शेयर को बाय करके होल्ड कर सकते हो लॉन्ग टर्म में, जो आपको एक अच्छी रिटर्न देके जा सकता है। और करंट प्राइस में अभी आप बाय मत करना, थोड़ा सेफ प्ले करना, ठीक है, थोड़ा वेट करो, थोड़ा स्टॉक को ऑब्जर्व करो, ऑब्जर्वेशन में रखो और देखो क्या होता है। तो मैंने आपको बतला दिया है ये debt free best plastic stock to buy now बन सकता है, जिसका था इंतजार वो घड़ी आ गई। डेफिनेटली ऑब्जर्व में रखो, मैं स्टॉक को खुद ऑब्जर्वेशन में रखने वाला हूँ। चलो बाय बाय, गुड।